तो ये देखो प्यारे बच्चों, अगर इस वाले क्वेश्चन को देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि ये कहता है ए ray of light है जो कि इंसिडेंट हो रही है, a ray of light incident है 60 डिग्री प्रिज्म पर, एंगल ऑफ प्रिज्म यहाँ से 60 डिग्री है। तो एक रे अगर 60 डिग्री पे पड़ती, this is the angle A, और ये यहाँ से 60 डिग्री पर पड़ती है, मिनिमम डेविएशन होता, मतलब डेल मिनिमम हो रहा है, डेविएशन यहाँ से मिनिमम है। मिनिमम डेविएशन के केस में ये वाली जो रे ऐसे आती है नॉर्मल से, ये वाली लाइन नॉर्मल है, तो ये इसके पैरेलल हो जाती है और ऐसे चली जाती है। इस पे नॉर्मल है और it will go something like this, ये ऐसे चली जाएगी। तो ये यहाँ से एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ से आई है और ये यहाँ से आर वन है, तो ये यहाँ से ये भी आर टू है और ये यहाँ से आई टू है और इसको आई वन मान लो। तो जब मिनिमम डेविएशन होता है तो आर वन बराबर होता आर टू बराबर होता है ये आर के मान लो, और आई वन बराबर होता आई टू बराबर होता आई मान लो। हम सबको पता है यहाँ से कि जब मिनी एंगल ऑफ प्रिज्म जो है वो R one plus R two के बराबर है, अगर ये दोनों बराबर हैं तो टू आर, तो angle of refraction R is equal to A by two हो जाएगा, जो कि पूछ रहा है ए कितना प्रिज्म एंगल 60 डिग्री टू मतलब 30 डिग्री। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये एक सस्ता सवाल था, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जितना आर वन होगा आर टू होगा, मतलब बी ऑप्शन अपना सही हो जाता है।